हेलो व्यूवर्स आज की हमारी कविता है उशा इस कविता को लिखा है शमशेर बहादुर सिंग जी ने सबसे पहले हम कविता का सार देखेंगे फिर आर्थ ग्रेहन यानि समरी और उसके बाद कविता के प्रिश्ण उतर करेंगे तो आप वीडियो को लाश्ट तक देखिए उशा कविता में फोर कालिन सोंदर्य यानि सुभ़े का सोंदर्य जो है उसका शुक्ष्म चितरन किया है सुभ़े होने से पहले आगास का रंग बिल्कुल नीला हो जाता है कैसा हो जाता है नीला और वो भी तुलना किसे की है शंक से मानो कोई शंक हो थोड़ी देर बाद उसमें नमी इस तरह साकार हो जाती है कि वह पहले राख से लीपे हुए चोक्सा प्रतीथ होता है सुभ़े सवेरे का वर्णन कैसे किया है राख से लीपे हुए चोक्से इसकी तुलना की है प्राते कालीन जो समय होता है उसकी कुछ देर बाद सूरज की लाली उसमें ऐसे मिल जाती है कि वातावरण लाल केसर से धुली काली सिल जैसा जान पड़ता है या यो लगता है मानो काली स्लेट पर किसी ने लाल खड़िया चाक मल दी हो और कुछ देर बाद सूरज का प्रकाश प्रकट हो जाता है तब आकास में उगती हुई श्वेत्ता यों लगती है मानो नीले जल में किसी की गोरी देह जिल मिला रही हो आकास की जो वाइटनेस है वो कैसी लगती है मानो नीले जल में किसी की गोरी देह जिल मिला रही हो यानि कोई गोरे शरीर वाला व्यक्ति शनान कर रहा हो सुर्य दे होने पर उशा का सारा सौंजर्य समाप्त हो जाता है उशा काल मतलब सुर्य उगने से पहले का जो काल है इस प्रकार उशा का सौंजर्य पल प्रतिपल बदलता रहता है शुरुआत करते हैं कवीतागी प्रातेह नब था बहुत नीला, शंक जैसे भोर का नब राक से लेपा हुआ चोका अभी घीला पड़ा है यानि कि प्राते कालीन आकाश का रंग गहरा नीला था शंक के समान गहरा नीला उसके बाद भोर हुई भोर के समय नीला रंग थोड़ा मंदा पड़ गया और वातावरण की नमी दिखाई देने लगी एसा लगा मानो आकाश ना हो बलकि राक से लीपा हुआ गीला चोक हो नमी के कारण गीला पंधा और राक सा गहरा था रंग भोर के समय वातावरण ना तो गहरा काला होता है और ना उजला उसका रंग नीले शंख जैसा बुजा बुजा प्रतीद होता है इसलिए नीले शंख की उपमा सुन्दर जान पड़ी है राख से लिपे जाने का रंग गहरा सुर्मई होता है भोर कालीन वातावरण में भी ऐसा ही सुर्मई होता है इस कारणी है समानता सुन्दरवन पड़ी है प्राते कालीन वातावरण में ओस और नमी होती है गीले चोक में भी यही नमी है इसलिए दोनों की समानता इस कविता में बताई है प्राते कालीन वातावरण में ओंस की नमी है और इसका रंग गहरा सुर्मई है इस समय किसी प्रकार का प्रदुशन नहीं है अतह यह चोके जैसा पवित्र समय है बात करते हैं कविता के सौंदर ये बोट की इस कविता में भोर का वातावरण अत्यंत सुक्षमता से प्रस्तुत किया गया है सबेरे के समय वातावरण में गहरा नीला रंग होता है इसे उभारने के लिए कविने संख की सुन्दर उपमा दी है उपमा यानि तुलना करते हैं जब किसी भी वस्तु से किसी दूसरी वस्तु की उसमें भी सुन्दर उपमा है राक से लीपा हुआ गीला चोक दोनों के उपमा हुई है यह विम्ब भोर कालिन गहरे रंग और नमी को साकार करता है कभी को वातावरन चित्रन में अध्भुत सफलता मिली है चोकी के कारण कभी प्राते कलीन पवित्रता को और भी उभार शखा है संख जैसे इन शब्दों में उपमा है राक पड़ा है इन में भी उपमा है अत्यंत सरल और लगूश अब्दों का प्रयोग कविता में हुआ है मौलिक कल्पना है वर्णन में चित्रात मकता है अन्य पंक्तियों में कविका कहता है बहुत काली सिल जरा से लाल के सर से की जैसे धुल गई हूँ स्लेट पर या लाल खड़िया चक मल्दी हो किसी ने सिल यहाँ पर क्या है जिससे मसाला पीषते हैं हो वाला पथर सिल होता है केसर एक प्रकार का सुगंदित फूल होता है जो धिकांश्तिया खाने बनाने में सुगंदित खाने को करने के लिए काम आता है भोर के चुट पूटे में अधेरे और सुरज की उगती हुई लाली का मिश्रण कैसा लगता है मानों बहुत गहरी काली सिल थोड़े से लाल केसर से धुल गई हो थोड़ा सा केसर लगाते ही उसका कलर आ जाता है सिल पर तो उसी प्रकार की जो भोर का छुट पुटा है उसमें शुरू में जो सूरज की किरने आ रही हैं वो इस प्रकार से लग रही हैं जैसे काली सिल पर केसर हो अंधीरा काली सिल जैसा प्रतीद हो रहा है और सूरज की लाली कैसी लग रही है केसर के समान यह वातावरन ऐसा जान पड़ता है माना किसी ने काली स्लेट पर लाल खडिया चाक मिटी लाल खडिया चाक मिटी होती है गेरू जिसको बोलते हैं आम तोर पर पहले के समय में इस घरों की दिवार पोत्में के काम में लिया जाता था अंधेरा काली स्लेट के समान दिखाई देता है और सूरज की लाली चाकमिती के समान दिखाई दे रही है इस काव्यांस में कवी भोर के अंधेरे चुटपुटे वातावरण में छाने वाली सूरज की हलकी हलकी लालीमा का द्रिश्य चित्रित कर रहा है भोर काल में आकास में कैसा अंधेरा होता है सुर्मई जिसे काली सिल या स्लेट के जैसा बताया है लाल केसर और लाल खडिया चाक सूरज की उबती हुई लालिमा को चित्रित करते हैं राते काली ओस और नमी धुलने के द्रिश्य द्वारा चित्रित किया गया है धुलने के बाद जो गीलापन हमारे सामने आता है वहकाली सिल के लाल केसर से धुलने पर दिखाई देता है इस पध्यांश में रात की कालिमा, उस का गीलापन और सूरज की लालिमा के मिश्रण को बहुत ही सुन्दर तरीके से बताया गया है कवी ने कर्पना की है कि मानों रसोई में मान ने सिल्वटे को केसर से धो दिया हो या बच्चों ने स्लेट पर लाल खड़िया चाकमिती मल दी हो दोनों उत्प्रेक्षाएं नवीन हैं, नई हैं, मौलिक हैं, जन्रुची के अनुकूल है उत्प्रेक्षा अलंकार बहुत काली सिल्व हो गई है, स्लेट पर किसी ने इन दोनों में उत्प्रेक्षा है, काली सिल्व में अनुक्रास अलंकार है अनुप्रास अलंकार क्यों है लेक की आवरती हुई है मुक्त छंत का प्रयोग हुआ है इसकी भाशा अत्यांति सरल है अन्य पंक्तियों में भोर कानब राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है बहुत काली सिल जरासे लाल केसर से कि जैसे इधुल गई हो स्लेट पर या लाल खड़िया चाक मलदी हो किसी नहीं इसमें मुख्य भाव भोर कालीन वातावरन का शुक्ष्म चित्रन करना है कवी ने उस समय के रंग को राख से लीपे हुए चोके से चित्रित किया है इससे वातावरन की गहरी कालिमा और ओस साकार हो थी है बाद के दोनों उपमानों में स्लेटी रंग के साथ फूटते हुए सुर्य की लालिमा भी प्रिवेश कर गई है इस प्रकार यह परणन बहुत ही शुक्ष्म और सुन्दर है उपमा लंकार का प्रियोग हुआ है भोर कानव राक से लीपा हुआ चोका उत्प्रिक्षा लंकार जो है भुत काली सिल जरा से लाल के सर से की जैसे धुल गई हो भाश्या प्रवाहपुर्ण है और अलंकारिक है तीसरी स्टेंजा में नील जल में या किसी की गौर जिल्मिल देही जैसे हिल रही हो और जादू तूटता है इस उशा का अबस्रियोद हो रहा है नील जल यानि नीले रिंग का पानी गौर यानि गौरा जिल्मिल देही यानि चमकता हुआ शरीर जादू यानि सौंदर्य या आकर्षन भोर के समय जब आकास में गेहरा नीला रंग छा जाता है सूरज की स्वेत आभाद दिखने लगती है तो उस समय का सौंदर्य ऐसा प्रतीद होता है मानो नीले रंग के जल में किसी सुंदरी की गोरी देह जिलमिल कर रही हो कुछ समय बाद जब सौर्य उदित होता है तब उश्या के पल-पल बदलते रंगों का सौंदर्य एक दम छुमंतर हो जाता है अर्थात सौर्य उद्य हो जाता है और प्रकरती के रंग समाप्थ हो जाते है इस काव्यांस में नीले आकास में सूरज के चमक की जिल मिलाने का दिश्य बताया है प्राते कालीन आकास नीला है और सूरज की पहली पहली किने जिल मिला रही है नील जल के उपमान द्वारा कभी प्राते कालीन नीले स्वच आकास को चित्चित करना चाहता है सूरज की लाली धीरे धीरे लाली मा छोड़ कर स्वेत होने लगती है उशा के जादू का तच्परे है प्राते कालिन वातावरण का अपार सौंधर्य प्राते कालिन सौंधर्य की नित रूप बलती जाग्यां गायब हो जाती है और चारों और एक समान सूरज की धूप फैल जाती है प्रश्णोत्तर पर आ जाते हैं पहला प्रश्ण है कविता के कावे सौंधर्य पर प्रकाश डालिये कवी ने सौंधर्य की सौफा की बेला में उफरने वाली प्राकर्तिक शोफा को बहुत ही शुक्ष्मता से अनभव किया है उसके रंगों को पकड़ने में और उस सौंधर्य को कहपाने में कवी को सफलता मिली है नीले जल में जिल मिलाती गोरी देह के उपमान से हमारी आँखों के सामने प्राते काली इन सौंधर्य साकार होड़ता है यहे कल्पना नभीन और ताजा है उशा का जादू टोना भी पठक की आँखों के सामने अनेका नेक कल्पनिक चित्रों को साकार करता है नीला जल नीले आकास का दोतक है तथा गौर जिल्मिल देह उगते हुए सूरज के प्रकास की दोतक है भाशा चित्रात्मक है पाठक की आँखों के सामने चित्र उभर आता है सरल और लखू शब्दावले का प्रयोग किया गया है नीले जल में उद्प्रेशा अलंकार है प्रेशन दो है उशा का जादू क्या है और क्यों तूट रहा है कावे आँश का विम्ब स्पस्ट कीजिये और भाशा पर टिपने कीजिये उशा का जादू प्रते कालिन नब में नित बदलते रंग और रूप सुर्योदे के बाद बेरंग बदलना बंद हो जाते हैं इसलिए सुर्योदे के पश्चात उशा का जादू तूट रहा है सुर्योदे के समय नील गगन में उगता हुआ सूरज ऐसा प्रतीत होता है मानों नीले जल में कोई गोरी नहा रही हो और उसकी देह छिल मिला रही हो भाशा संस्कृत के सरल शब्दों से युक्त है मुहावरेदार परवाहमई चित्रात्मक भाशा है प्रश्न काव्याश में प्रयुक्त उपमानों का उले कीजे और भावसुंदरिये स्पष्ट कीजे नीला शंक प्रतेकाली नब के लिए प्रयोग हुआ है राक से लीपा हुँआ जोक भोर के नब के लिए लाल केसर से धुली हुई काली सिल भोर कालिन गीले वातावरन में सूरज की उगती हुई लाली के लिए नीले जल में चिल मिलाती गौरी देह यह नीले आकाश में उगता हुआ सूरज है हलिंकरित भाशा है अरिस्तिती में नया उपमान प्रयूक्त हुआ है सरल गरामेन जीवों के शब्दों का प्रयोग हुआ है इसमें नीले नबस हे उदित हुए सूरज का सुंदर ये इसका ब्रण बहुत ही मनुहारी है उसकी समानता नीले जल में नहाती सुंदर स्ती से की गई है बहुत ही मनोरम द्रिश्य विंब का प्रयोग हुआ है उशा कवीता गाउं की सुभा का गतिशील चित्र कैसी है? सपष्ट कीजिए कवीता में नीले नप को राक से लिपे चोके के समान बताया है दूसरे विंब में उसकी तुलना काली सिल्से की गई है तीसरे में स्लेट पर लाल खड़िया चाक का उपमान बनाया है लीपा हुआ आंगन, काले, सिल्स या स्लेट गाउं के परिवेश से लिए गए है महानगर के बालकों ने ना तो लीपा हुआ चोका देखा होगा और ना ही स्लेट यह शब्द चित्र गाउं की सुभा के हैं जहां तक गतिशीलता का प्रश्ण है पहले चोका लीपा जाता है तब ही सिल्का प्रयों होगा और उसके बाद बालके हाथ में स्लेट दे जाएगी आता है इसमें आप देख सकते हैं कि ग्रामीन जनजीवन की जहांकी गतिशील जहांकी यह चल्चित्र जहांकी आपको स्पष्ट दिखाई दे जाएगी इस प्रकार से यह गतिशीलता के अर्थ में प्रकट होती है